हेलो एंड नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, this is me Kumar Pankaj और स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म cracknow पर। दोस्तों हम लोग देख रहे हैं bihar कंप्लीट जीके श्रृंखला, जिसमें bihar की समस्त चीजों को हम एक साथ पढ़ रहे हैं। हमने bihar जियोग्राफी वाले पोर्शन को पूरा कर दिया है, उसमें हमने bihar के उन समस्त टॉपिक्स को पिछली 10-11 कक्षाओं में देखा जहां से क्वेश्चन बनता है, चाहे वो bihar की भौगोलिक अवस्थिति हो, चाहे bihar की मैपिंग हो, या फिर नदियां हो, या फिर मेरे प्यारे बच्चे मिट्टी से लेकर तमाम चीजों को हम देख चुके हैं। आज उसका अगला क्रम है और आज हम bihar के इतिहास में प्रवेश करेंगे, उस राज्य के इतिहास में जिसका इतिहास उतना समृद्ध और उतना पुराना है जितना वर्तमान मानव सभ्यता का इतिहास है। तो जिस तरीके से वर्तमान मानव सभ्यता का इतिहास बहुत प्राचीन और बहुत समृद्ध रहा है, ठीक उसी तरीके से bihar का इतिहास भी उतना ही पुराना और समृद्ध है। आज हम उस इतिहास को गहनता के साथ अध्ययन करेंगे और उस तरीके से अध्ययन करेंगे जिस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है bihar से। Bihar में अगर इतिहास की बात करें तो प्यारे बच्चे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे कहां कहां या किन किन जगहों पर bihar के बारे में उल्लेख है, चाहे वो ऋग्वेद की बात हो, चाहे यजुर्वेद की बात हो, चाहे शतपथ ब्राह्मण की बात हो, इन सभी जगहों पर bihar के जिन भी चीजों के बारे में उल्लेख हुआ है उसको हम विस्तृत चर्चा करेंगे। Bihar में आए सभी यात्रियों के जो विवरण हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे और इस तरीके से एक समग्र अध्ययन हम करेंगे इतिहास का। और ये प्लेलिस्ट YouTube के इतिहास में सबसे शानदार प्लेलिस्ट बनेगी, ये मेरा वादा है आपसे। Bihar के समस्त चीजों को हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। तो बस मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इस क्लासेस को, इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को अपने सभी दोस्तों को, जानने वालों को शेयर करिए जो किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, ना केवल bpsc की अपितु किसी भी railway, SSC, CGL, one day exams, Bihar से रिलेटेड कोई एग्जाम जिसकी भी तैयारी करते हैं उनको भेजिए, क्योंकि उनके ये काम आएगा और हमारे काम आप आएंगे, क्योंकि हम ग्रो करेंगे, क्योंकि अगर आप हमें शेयर कर रहे हैं तो हम ग्रो करेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं और आज हमारा टॉपिक है bihar का इतिहास और उसमें भी हम देखेंगे प्राचीन bihar. तो चलिए प्यारे प्यारे बच्चे, भारत में मानव सभ्यता का प्रारंभ अगर हम कहें तो bihar उससे अछूता नहीं है। Bihar समृद्धशाली एवं वैभव जो है शाली इतिहास से संपन्न भूमि है, जिसका उल्लेख आपको विभिन्न रूपों में, विभिन्न नामों में, वेद, पुराण, ब्राह्मण ग्रंथ जैसे धार्मिक साहित्य में, यात्रा वृतांतों में आपको bihar का उल्लेख देखने मिलेगा। चलिए शुरू कर रहे हैं आज की ये महत्वपूर्ण क्लास प्यारे बच्चे। तो अगर हम bihar में बात करें, इसमें bihar का इतिहास, तो bihar का इतिहास से क्वेश्चन आपसे पूछेगा कई जगह कि bihar के इतिहास का उल्लेख कहां कहां मिलता है। तो मैंने आपको क्लास की शुरुआत में बता दिया है कि bihar के इतिहास का उल्लेख आपको बहुत वेदों में मिलेगा, पुराणों में मिलेगा, ब्राह्मण ग्रंथों में मिलेगा, धार्मिक साहित्य में मिलेगा, उसके साथ साथ विभिन्न यात्रा वृतांतों में मिलेगा, संस्मरणों में मिलेगा। इसके अतिरिक्त अगर आप देखें तो बहुत सारे अभिलेख, जैसे अशोक का अभिलेख, या फिर मेरे प्यारे बच्चे प्राचीन भवनों के अवशेष, मूर्तियां, ये सब भी होते हैं जिनसे हम किसी भी जगह का इतिहास जान सकते हैं। तो bihar के समृद्ध इतिहास और भारतीय इतिहास में bihar का महत्वपूर्ण स्थान अगर हम पढ़ना चाहें, देखना चाहें, तो इन तमाम तरीके के जो स्रोत हैं जानकारी के, उनसे हम प्राप्त कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, वेद, पुराण, ब्राह्मण ग्रंथ, धार्मिक साहित्य, विभिन्न यात्रा वृतांत, संस्मरण, भवनों के अवशेष, मूर्तियां और प्राचीन जो अभिलेख हैं, उन सभी से हम bihar के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। अब आप कहेंगे सर यहाँ क्वेश्चन कहाँ से बनता है, तो बिल्कुल इसी तरीके से क्वेश्चन प्रीलिम्स में BPSC में पूछा जा चुका है कि bihar के बारे में जानकारी किन किन स्रोतों से मिलती है। आप बता देंगे वेद, पुराण, ब्राह्मण धर्म ग्रंथ जैसे शतपथ ब्राह्मण और धार्मिक साहित्य और विभिन्न यात्रा वृतांतों से bihar के बारे में जानकारी मिलती है। एक क्वेश्चन सीधा पूछा गया था BPSC 40th के आसपास, और क्वेश्चन में पूछा गया था कि सर्वप्रथम ऋग्वेद में bihar क्षेत्र का उल्लेख मिलता है, इसमें इसके लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है, यानी ऋग्वेद में bihar के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है, सीधा क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर क्या होगा, तो कीकट या किरात शब्द का प्रयोग किया गया था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। यानी ऋग्वेद आपसे सबसे पहले पूछे bihar क्षेत्र का उल्लेख सबसे पहले किसमें मिलता है, तो ऋग्वेद में मिलता है। चारों वेदों को आप जानते होंगे, है ना, उन चारों वेदों में से एक सबसे पुराना ऋग्वेद है और ऋग्वेद में bihar क्षेत्र का उल्लेख मिलता है, जिसमें bihar को कीकट या किरात नाम से संबोधित किया गया है। एक बात समझ में आई। वहीं अगर हम बात करें अथर्ववेद की, तो अथर्ववेद और पंचविश में भी प्राचीन bihar का वर्णन मिलता है, जिसमें इस क्षेत्र के निवासियों के लिए व्रात्य शब्द का प्रयोग किया गया है। कौन से शब्द का? व्रात्य शब्द। जितने भी वर्ड्स मैंने हाईलाइट किए हैं उनको आप नोट करेंगे और एक शॉर्ट नोट जैसा सिनॉप्सिस अपना बनाएंगे, लास्ट एग्जाम के समय पे आप इनको पढ़ के जा सके। तीन चीजें मैंने इस स्लाइड्स में इंपॉर्टेंट बताई हैं जहां से क्वेश्चन बन सकता है। एक बताया है कहां से उल्लेख मिलता है और किससे जानकारी मिलती है। पहला है कि bihar के बारे में जानकारी के स्रोत। दूसरा महत्वपूर्ण है कि ऋग्वेद में सबसे पहले जानकारी मिलती है और कि कीकट या किरात शब्द का प्रयोग bihar के लिए किया गया। तीसरा महत्वपूर्ण है कि अर्थववेद, अथर्ववेद जिसको कहते हैं, और पंचविश, इन दोनों में भी प्राचीन bihar का वर्णन है और यहाँ पर व्रात्य शब्द का प्रयोग किया गया है। आपसे सीधे क्वेश्चन पूछेगा, व्रात्य शब्द का प्रयोग कहां पर किया गया है bihar के लिए, जो यहाँ निवासी रहते हैं, तो अथर्ववेद में। व्रात्य किसके लिए है? जो bihar के निवासी थे उनको क्या कहा गया? व्रात्य। और इस जगह को क्या कहा गया bihar को? तो कीकट या किरात। कीकट किरात ऋग्वेद में, और यहाँ के निवासियों को व्रात्य कहा है अथर्ववेद या पंचविश में। बात समझ में आ गई? इतनी बात ध्यान रखनी है आपको। अगर मेरे प्यारे बच्चे आप bihar के बारे में जानना चाहें इन चीजों के अतिरिक्त, तो उत्खनन से भी प्राप्त विभिन्न जो पुरातत्विक स्रोत मिले हैं वहां से भी bihar के बारे में जानकारी मिलती है। तो BPSC में उम्मीद की जाती है कि आपको एटलीस्ट पता हो कुछ क्षेत्रों के नाम जहां से bihar के बारे में जानकारी मिलती है। जैसे आपसे पूछ लेगा कि पुरा पाषाण या मध्य पाषाण कालीन छोटे उपकरण कहां से प्राप्त हुए हैं bihar में, तो मुंगेर से प्राप्त हुए हैं, और ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, है ना। और वही चीजें मैंने यहाँ पे नोट करी हैं जहां से क्वेश्चन बनता है। तो bihar में मुंगेर से पुरा पाषाण और मध्य पाषाण कालीन छोटे उपकरण प्राप्त होते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। वहीं चिरांद, चिरांद कहां पर पड़ता है? सारण डिस्ट्रिक्ट में। तो चिरांद जो सारण में है से नव पाषाण कालीन जो है अवशेष प्राप्त हुए हैं। बात समझ में आ रही है आपको? पुरा पाषाण कालीन, मध्य पाषाण कालीन छोटे उपकरण पूछेगा तो मुंगेर में, नव पाषाण कालीन वस्तुएं पूछेगा तो चिरांद सारण में। और मेरे प्यारे बच्चे मजे की बात यह है कि चिरांद इतना महत्वपूर्ण जगह है, चिरांद और चेचर, यहां से आपको कई सारे क्वेश्चन बनेंगे। चिरांद पड़ता है सारण डिस्ट्रिक्ट में, चेचर पड़ता है वैशाली में। तो देखो चिरांद आपने यहां भी पढ़ा, चिरांद आप नीचे भी पढ़ेंगे। चिरांद और चेचर, मनेर, सोनपुर, सैनुआर से ताम्र पाषाण कालीन जो है वस्तुएं भी मिलती हैं। तो नवपाषाण युगीन वस्तुएं चिरांद, और ताम्र पाषाण भी अगर पूछ ले आपसे, यानी तांबे का जब प्रयोग होने लगा है तो ताम्र और पाषाण युगीन जो है वस्तुएं आपको चिरांद, चेचर, मनेर, सोनपुर और सैनुआर, ये रोहतास में पड़ता है। चिरांद और सोनपुर सारण डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ते हैं। तो अगर आप डिस्ट्रिक्ट याद रखें तो सारण, वैशाली और पटना, रोहतास, ठीक है। मनेर कहाँ पे है? पटना में है। यहाँ पर नदियों का संगम मैंने बताया है आपको। तो इस तरीके से आप याद रखेंगे कुछ चीजों को, ये महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे मृदभांड भी मिले हैं और ताम्र पाषाण कालीन अवशेष जो है वस्तुएं भी प्राप्त हुई हैं, ठीक है। इजी है, आराम आराम से, इसीलिए मैं चल रहा हूं। ये पहला वाला जो पोर्शन है ये बहुत लोगों को परेशान करता है।
ऋतिक बहुत परेशान रहते हैं कि हमें पहला वाला जो है चैप्टर समझ नहीं आता, तो अब ऋतिक जब ये क्लास देखेंगे तो उनको लगेगा कि चलिए सर ने इजी कर दिया है। आगे चलते हैं, नवपाषाणकालीन उपकरण। नवपाषाणिक उपकरण अगर हम बात करें तो भीम बांध में, मुंगेर में है। भीम बांध मैंने आपको बताया है अभ्यारण्य है। भीम ने दो जल स्रोतों को एक साथ बांधा था अपनी जीविका के लिए, और वो बना भीम बंध, जो बाद में पड़ गया भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में। तो वहीं भीम बांध जगह पर जो पड़ता है मुंगेर में, केऊर है गया में, सैनुआर मैंने ऊपर भी बताया रोहतास में, चेचर देखिए फिर आया वैशाली में, और कुतुबपुर हाजीपुर में, तथा चिरांद देखिए फिर आया छपरा और सारण, डिस्ट्रिक्ट छपरा है, है ना, हेडक्वार्टर सारण है, ये आपको पता होगा। तो छपरा सारण देख के कंफ्यूज मत होइएगा, एक ही डिस्ट्रिक्ट है, हेडक्वार्टर और डिस्ट्रिक्ट का नाम कहीं कोई छपरा बोल देता है, कोई सारण बोल देता है, वैसे डिस्ट्रिक्ट का नाम छपरा ही है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, सारण छपरा सारण छपरा बोलते रहते हैं, हेडक्वार्टर की वजह से ऐसा होता है। तो नवपाषाणिक उपकरण भीमबांध मुंगेर में, केऊर गया में, सैनुआर रोहतास में, चेचर वैशाली में, कुतुबपुर हाजीपुर में और चिरांद छपरा से प्राप्त हुए। अब आप इसको अगर एक एक जगह लिख लोगे, आप इसको कैसे लिखेंगे? आप एक गोला बनाइए, यहां पे लिख लीजिए चिरांद। क्या लिखेंगे प्यारे बच्चे? यहां पे आपने लिखा चिरांद, और चिरांद में जो भी अवशेष मिल रहे हैं, जिस भी समय के यहाँ पे जो है वस्तुएं प्राप्त हो रही हैं, उनको नोट कर लीजिए। जैसे चिरांद में नवपाषाण कालीन मिल रहे हैं तो यहां लिख लीजिए नवपाषाण कालीन, ठीक है, हो गया। चिरांद में आपने और क्या देख लिया मेरे प्यारे बच्चे? तो चिरांद में आपने देखा नवपाषाण कालीन, है ना, यहां से। और चिरांद में आपने क्या देखा है साथ ही साथ ताम्रपाषाण कालीन, तो यहाँ पे ताम्रपाषाण भी लिख लीजिए। इजी हो गया। अब जब भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि नव ताम्रपाषाण नवपाषाण कहाँ मिलते हैं, तो आपको चिरांद पता होगा। ऐसे ही आप एक गोला बनाइए चेचर का, चेचर में भी आप ये नोट कर दीजिए, तो इजी हो जाएगा आपके लिए ना। इस तरीके से आप याद रखेंगे। चलिए, एक इंपॉर्टेंट चीज है इस स्लाइड में जो आपको याद रखनी होगी, वैशाली मेरे प्यारे बच्चे, क्या है? वैशाली। वैशाली से ताम्रपाषाण कालीन काले और लाल मृदभांड प्राप्त हुए हैं, और बक्सर और चिरांद से उत्तरी काले चमकीले मृदभांड, जिनको NBPW कहते हैं। तो ये नॉन जो है पॉलिश वाले होते हैं। आपको ये याद रखना है कि वैशाली से जो मिले हैं वो काले और लाल हैं, है ना। बक्सर और चिरांद से जो मिले हैं वो काले चमकीले मृदभांड हैं, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे, नोट कर लीजिए। ये थोड़ी सी एक स्लाइड है जो आपको थोड़ा सा लगेगी कि भाई दिक्कत हो रही है, इसके बाद आपको और कहीं समस्या नहीं आएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विभिन्न बौद्ध साहित्यिक जो साहित्य हैं, उन विभिन्न अगर बौद्ध साहित्यों की भी हम बात करें प्यारे बच्चे, तो इसमें बौद्ध साहित्य में अंगुत्तर निकाय आता है, दीर्घ निकाय आता है, विधेय आता, विनय पिटक आता है, है ना।
सुत्त पिटक आता है, जैन साहित्य, भगवती सूत्र है। तो इनसे भी bihar के संबंध में जानकारी मिलती है। हमने क्या क्या चीजें देखी हैं, फिर से एक बार मैं आपको रिवीजन कराता हूं। मैंने आपको कहा कि अगर आप bihar का जो समृद्ध, जो bihar की संस्कृति है, bihar का जो गौरवशाली इतिहास है, अगर आप उस इतिहास को जानने का प्रयास करोगे तो कई सारे ऐसे ग्रंथ हैं, कई सारे ऐसे स्रोत हैं जहां से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हो bihar के बारे में। तो फिर दूसरा क्वेश्चन दिमाग में आता है कि कहां से जानकारी प्राप्त हो सकती है। तो हमने उसी के बारे में देखा कि वेद, पुराण, ब्राह्मण ग्रंथ, धार्मिक साहित्य, विभिन्न यात्रा वृतांत और संस्मरण से मिलती है। साथ ही साथ अभिलेख से जानकारी मिलती है, भवनों के अवशेष से, मूर्तियों से और पुरातात्विक साक्ष्य से। तो हमने सबसे पहले उन पुरातात्विक साक्ष्यों को ही देखा जहां से bihar के बारे में जानकारी मिलती है, है ना। तो हमने पहले पुराने ग्रंथों पे गए, जैसे वेदों की बात करें तो दो वेद हमने पढ़ लिए हैं, एक में हमने ऋग्वेद पढ़ा और मेरे प्यारे बच्चे एक में हमने अथर्ववेद पढ़ा, ठीक है। तो इन दो से जानकारी दी। फिर उसके बाद पुराणों की बात करेंगे आगे चल के। फिर हमने देखा इसके बाद की और कहां से जानकारी मिल रही है, तो फिर हम गए उत्खनन पे, जहां से हमें मिले हैं पुरातात्विक साक्ष्य। और इसमें हमने चिरांद, चेचर, है ना, जैसे क्षेत्रों की बात की, है ना। तो इस तरीके से हमने देखा। उसके बाद फिर हम चल गए हैं अब साहित्य पर। भाई जहां साहित्य की बात हो रही है कि धार्मिक साहित्य से भी जो है bihar के बारे में जानकारी मिलती है, तो कौन कौन सा है, अंगुत्तर निकाय है, है ना, और कौन से हैं, दीर्घ निकाय है, तो इनके बारे में भी भगवती सूत्र है। तो इस तरीके से हम पढ़ रहे हैं। अब मुझे लगता है आपको समझ आ गया होगा और क्लास कम बोरिंग लगेगी। जब हमें ये पता होता है ना कि हम पढ़ क्या रहे हैं, हमारे पढ़ने का उद्देश्य क्या है, तो फिर चीजें आसान हो जाती हैं, है ना। चलिए अब आइए, अब आपको ये वाली जो स्लाइड्स हैं अब ये दिक्कत नहीं देंगी। तो अब हम देख रहे हैं कि bihar के बारे में जो जानकारी मिल रही है विभिन्न बौद्ध साहित्यों से और जैन साहित्यों से, उनके बारे में भी हम देखेंगे। तो मैंने बताया बुद्ध साहित्य की अगर बात करो तो अंगुत्तर निकाय बुद्ध साहित्य है, दीर्घ निकाय है, विनय पिटक है, सुत्त पिटक है, अभिधम्म पिटक जैसे है। यहाँ पर अभिधम्म पिटक का उल्लेख नहीं करेंगे क्योंकि उसमें दर्शन की बात है, है ना। लेकिन मैं बता रहा हूं, आपने पढ़ा होगा ना, विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक, ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। अंगुत्तर निकाय, दीर्घ निकाय, ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो इनमें bihar के बारे में जानकारी है। और क्यों है? क्योंकि बुद्ध जुड़े रहे हैं इस क्षेत्र से, तो उन्होंने जो जब इनका संकलन हुआ, जब ये लिखे गए, तो बुद्ध इस क्षेत्र में कौन राजा है, कैसी सामाजिक दशाएं हैं, उनके बारे में उन्होंने लिखा। तो bihar के बारे में भी जानकारी आई गई ना, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। अब मैं दिल्ली में रहूं, मुखर्जी नगर में, और मैं यहाँ के बारे में फेसबुक पे लिखूं, व्हाट्सएप पे लिखूं, इंस्टाग्राम पे लिखूं, तो मैं इस क्षेत्र के बारे में लिख रहा हूं और वो कहीं जाके संकलित हो जाए, आने वाले समय में पीढ़ियां उसको पढ़ें, तो वो ये कहेंगी कि कुमार पंकज ने नेहरू विहार के बारे में फेसबुक पे लिखा था। तो मैंने लिखा यहाँ की स्थितियों के बारे में, लेकिन आने वाली पीढ़ियों के लिए ये क्या हो गया, एक साक्ष्य हो गया। वो जान सकते हैं यहाँ की दशाओं को कि गलियां बड़ी तंग हैं, किराया बहुत ज्यादा है, गर्मी बहुत होती है, वेंटिलेशन की दिक्कत है। तो इस तरीके की अगर मैं चीजें लिखूं तो ये आने वाली पीढ़ियां अनुमान लगाएंगी कि दशाएं कैसी रही होंगी हमारे पूर्वजों की। ठीक वैसे ही इन सभी ग्रंथों में जानकारी लिखी गई वहां की सामाजिक दशाओं के बारे में, वहां के राजाओं के बारे में, वहां के कैसे महाजनपदास थे, उनकी कैसे दिनचर्या होती थी, कैसे क्या उनकी विशेषताएं थी, तो उनको लिखा गया है। और उसी से हम कह रहे हैं कि bihar के बारे में जानकारी इन स्रोतों से मिलती है। बात समझ पा रहे हैं ना आप? इजी है, इतना कोई परेशान होने की बात नहीं। वैसे ही जैसे बुद्ध साहित्य से यहाँ के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक वैसे ही जैन साहित्य है भगवती सूत्र, इससे यहाँ के बारे में जानकारी मिलती है bihar के बारे में। अब बात आती है कि bihar के बारे में हमें और क्या महत्वपूर्ण चीजें पता होनी चाहिए। तो bihar में अगर हम देखें सर्वप्रथम तो 600 ईसा पूर्व में संगठित राज्यों की स्थापना हुई, जिन्हें महाजनपद कहा गया, और यहां से जीवन आसान होता है और क्वेश्चन बहुत आते हैं यहां से। तो सबसे पहले ध्यान रखेंगे 600 ईसा पूर्व में जब संगठित राज्यों की स्थापना हो रही है वो कितने हैं, तो वो 16 हैं मेरे प्यारे बच्चे। उनको क्या कहा जा रहा है, महाजनपद कहा जा रहा है। और एक क्वेश्चन यहां से ये भी बनता है कि ये जो महाजनपदाज हैं, ये जो महाजनपद हैं, इन महाजनपदों के संबंध में सर्वप्रथम चर्चा कहां हो रही है? तो सर्वप्रथम चर्चा होती है अंगुत्तर निकाय में। और अंगुत्तर निकाय किस धर्म से संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से संबंधित है। इजी है, तो ध्यान रखेंगे कि जो 600 ईसा पूर्व में संगठित राज्यों की स्थापना हुई उनको महाजनपद कहा गया, और महाजनपदों के संबंध में सबसे पहले चर्चा कहीं हो रही है तो वो अंगुत्तर निकाय में, और अंगुत्तर निकाय के साथ साथ भगवती सूत्र में। और मजे की बात है कि एक इनमें बौद्ध धर्म का है और एक इनमें जैन धर्म का है, है ना। अंगुत्तर निकाय बौद्ध धर्म से संबंधित है और भगवती सूत्र जैन धर्म से संबंधित है। तो bihar के बारे में ये दोनों ही धर्म जानकारी देते हैं, इनके साहित्य जानकारी देते हैं। ध्यान रखेंगे अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र किस किस से है मैंने बता दिया।
अब इन जो 16 महाजनपदों की मेरे प्यारे बच्चे जो स्थापना हुई, ये 16 महाजनपदों में आपसे पूछेगा कि bihar में कितने थे, तो bihar में इन 16 महाजनपदों में से 3 महाजनपद थे जो bihar में स्थित थे। कौन कौन से? मगध, वज्ज और अंग। ये 3 महाजनपदास थे 16 में से। कितने? 3। कहां पर थे मेरे प्यारे बच्चे? तो ये 3 थे bihar में, मगध, वज्ज और अंग, ये bihar में थे। इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करेंगे। जितनी भी बातें हाईलाइट की हुई हैं उन्हें नोट करेंगे, है ना। भगवती सूत्र के बारे में एक क्वेश्चन और पूछा गया था, वो भी आपको पता होना चाहिए, मैंने यहाँ पे नोट किया है। भगवती सूत्र मैंने बता दिया है कौन सा किस धर्म से संबंधित है, तो जैन ग्रंथ है। भगवती सूत्र में वैशाली के विरुद्ध मगध साम्राज्य के द्वारा उपयोग में लाए गए अस्त्र शस्त्रों का उल्लेख है। और हम आगे पढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चे वैशाली के बारे में। वैशाली एक सबसे बड़ा शक्तिशाली गणराज्य था और यहाँ के बारे में हम देखेंगे कि वैशाली के जो है मगध साम्राज्य द्वारा इस वैशाली के विरुद्ध अस्त्र शस्त्रों का जो है प्रयोग किया गया है। भविष्य में हम इस बात को अभी पढ़ेंगे आगे चल के, है ना। तो ये ध्यान रखना है, वज्जी संघ एक बहुत बड़ा संघ था और मगध साम्राज्य, मगध नरेश अजातशत्रु ने वज्जी संघ को पराजित करके मगध साम्राज्य में मिलाया। और उसी के संदर्भ में एक बात है, आपसे पूछता है कि वैशाली के विरुद्ध मगध साम्राज्य के द्वारा उपयोग में लाए गए अस्त्र शस्त्रों का उल्लेख कहां मिलता है। तो हम देख रहे हैं दो महत्वपूर्ण जो है यहाँ पे महाजनपद हैं, मगध और वज्ज, और इन्हीं के संदर्भ में जो है आपसे क्वेश्चन बनता है कि जो वैशाली है इसके विरुद्ध मगध साम्राज्य ने प्रयोग किया है अस्त्र शस्त्रों का, ये कहां जानकारी हमें मिलती है। तो ध्यान रखेंगे प्यारे बच्चे, ये जानकारी मिलती है भगवती सूत्रा में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। इसके अतिरिक्त मैंने आपको जब शुरू में पढ़ाया तो मैंने वहां आपको यह भी पढ़ाया कि जानकारी के जो स्रोत हैं इसमें सिर्फ यही स्रोत नहीं है। हमने देखा कि कुछ जो प्राचीन यात्री हैं उनके यात्रा वृतांतों से भी हमें यहाँ के बारे में जानकारी मिलती है। तो अब ये भी देख लेते हैं कि विदेशी यात्री जो भारत आए और जो स्पेशली bihar के बारे में जानकारी देते हैं वो कौन कौन से हैं प्यारे बच्चे, है ना। तो चलिए उसके बारे में पढ़ लेते हैं।
चलिए सबसे पहले आप देखेंगे यूनानी यात्री मेगस्थनीज, इसको आपने ध्यान रखना है। क्वेश्चन आपसे आएगा दो तरीके से कि bihar के बारे में कौन कौन जो है यात्री हैं जिनके यात्रा वृतांतों से या जिनकी लिखी रचनाओं से bihar के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो मेगस्थनीज प्रमुख यात्रियों में से है जिसने भारत का वर्णन किया, bihar का भी वर्णन किया। और मेगस्थनीज किसके दरबार में आया, ऐसा भी क्वेश्चन आपसे बनता है। तो यूनानी यात्री था, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए। ये ध्यान रखिएगा हमेशा प्यारे बच्चे कि क्वेश्चन जिस तरीके के बन सकते हैं वो मैं आपको बताते हुए चलूंगा। हो सकता है आपको क्वेश्चन ये ना पूछे कि मेगस्थनीज ने किस पुस्तक में इसके बारे में वर्णन किया है, भारत के बारे में, या bihar की चर्चा कहां मिलती है, लेकिन आपसे पूछ ले कि मिलान कर दीजिए, आपको मेगस्थनीज दे देगा, आपको हेनस्वांग दे देगा, इतसिंह दे देगा, या फिर तारकनाथ दे देगा और कहेगा कि इनका मिलान करिए कौन कहां से संबंधित है, या फिर इनकी रचनाएं दे देगा, कहेगा मिलान कर दीजिए, या फिर इनको लिख देगा और कहेगा कि इनके आने का क्रम बताइए, किस क्रम में ये आए, पहले कौन आया बाद में कौन आया। तो इस तरीके का जो गहन विश्लेषण है वो हमको करना होता है जब हम इतिहास पढ़ते हैं। और आज हम इतिहास नहीं पढ़ रहे हैं, bihar का इतिहास सिर्फ पढ़ रहे हैं। तो bihar के संदर्भ में जो भी लोग महत्वपूर्ण हैं उनको ही हम पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन मैंने आपको बता दिया कि क्वेश्चन किस तरीके से बनता है। तो चूंकि हम मेगस्थनीज पढ़ रहे हैं और bihar से संबंधित है तो इसके बारे में जानेंगे वो सभी चीजें। यूनानी यात्री मेगस्थनीज किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में ये आया। और इस समय आप जानते हो सिकंदर the great, जिसको अलेक्जेंडर कहते हैं, सिकंदर का सेनापति था सेल्यूकस निकेटर। उस सेल्यूकस निकेटर का दूत बनके भारत आया था मेगस्थनीज। ध्यान रखेंगे, सिकंदर का नहीं, सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस निकेटर का दूत यानी एम्बेसडर बनके भारत आया था मेगस्थनीज। और उस समय भारत में चंद्रगुप्त मौर्य शासन कर रहे थे और चंद्रगुप्त मौर्य के समय जब आया तो इसने अपनी भारत यात्रा का विवरण एक पुस्तक में लिखा जिसका नाम है इंडिका। और इसमें गहनता के साथ भारत का वर्णन इस व्यक्ति ने किया है। यहां से बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने मिलते हैं, ठीक है। ध्यान रखेंगे कितनी बातें। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया और ये सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, जो यूनानी व्यक्ति था, यात्री था। और इसने एक पुस्तक लिखी इंडिका, जिसमें भारत के बारे में विवरण मिलता है, गहनता से इसने विवरण दिया है।
वहीं एक और व्यक्ति है जो bihar और भारत के लिए महत्वपूर्ण है, इसका नाम है फायान। क्या नाम है? फायान। फायान मेरे प्यारे बच्चे चीनी यात्री था। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में ये भारत में आया और इसने भी बहुत सारी जानकारियां जो हैं भारत के बारे में, तत्कालीन भारत के बारे में दी हैं। तो गुप्त समय शासक चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में ये यात्री आया फायान, और नाम ये जो है कौन उस समय था? चंद्रगुप्त द्वितीय। कहाँ का था? चीन का था, ठीक है। एक और व्यक्ति था ह्वेन सांग, यहां से बहुत क्वेश्चन बनते हैं। ह्वेन सांग भी एक चीनी यात्री था। ये किसके समय आया? हर्षवर्धन के समय भारत की यात्रा पर। और इसने अपने यात्रा वृतांत में नालंदा विश्वविद्यालय के विषय में विस्तृत वर्णन दिया है, इसलिए यहां से क्वेश्चन ज्यादा पूछता है bihar में। मेगस्थनीज से तो हर स्टेट पीसीएस में पूछता ही है, क्योंकि इंडिका के बारे में, भारत के बारे में विस्तृत वर्णन है। लेकिन नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में विस्तृत वर्णन अगर आपको देखना हो तो वो मिलेगा ह्वेनसांग के अभिलेखों में या उसके यात्रा वृत्तांत में। नालंदा विश्वविद्यालय आप जानते हो प्यारे बच्चे, जो है शिक्षा का एक अभूतपूर्व अतुलनीय केंद्र रहा। बहुत शानदार शिक्षा यहाँ पर दी जाती थी, विदेशों से लोग पढ़ने आया करते थे। जैसे आज ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड में जाते हैं पढ़ने और लोग प्रेस्टीज का विषय मानते हैं, उसी तरह नालंदा में पढ़ना अपने आप में एक प्रेस्टीज का विषय हुआ करता था उस समय। तो हर्षवर्धन के समय आया ये यात्री ह्वेनसांग, इसने अपने यात्रा वृतांत में नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में विस्तृत वर्णन दिया है, तो यहां से क्वेश्चन बनता है। ह्वेनसांग किसके समय आया? हर्षवर्धन। इजी है, है से ह्वेन है, है से हर्षवर्धन है, याद रहेगा, ठीक है। किसके बारे में इसने वर्णन दिया है? तो नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में विस्तृत वर्णन है। 7वीं सदी में एक और चीनी यात्री महत्वपूर्ण है, इतसिंह। ये भी भारत आया और इसने भी bihar के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियां दी हैं, इसको भी आप याद रखेंगे, इतसिंह को, है, ठीक है। इतसिंह इंपॉर्टेंट है, bihar के बारे में ये भी जानकारी देता है। एक क्वेश्चन bihar के बारे में मैंने देखा था, मिलान करने पूछा गया था। तिब्बती इतिहासकार हैं लामा तारानाथ। लामा तारानाथ ये तिब्बती इतिहासकार और इनकी पुस्तक है बौद्ध धर्म का इतिहास एवं संध्याकर नंदी की रचना रामचरित, है ना। ये दो नाम याद रखेंगे। तिब्बती इतिहासकार लामा तारकनाथ, इनकी पुस्तक है बौद्ध धर्म का इतिहास। प्यारे बच्चे, क्या नाम है पुस्तक का? बौद्ध धर्म का इतिहास। और संध्याकर नंदी की रचना है रामचरित, ठीक है। ये दो रचनाएं अलग अलग व्यक्तियों की हैं, दोनों ही महत्वपूर्ण है bihar के संदर्भ में, ठीक है। लामा तारानाथ की रचना का क्या नाम है? बौद्ध धर्म का इतिहास। और संध्याकर नंदी की रचना है रामचरित। इनसे भी bihar के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। हम क्या पढ़ रहे हैं? bihar का इतिहास। हमने कहा क्या क्या पढ़ा? हमने bihar के गौरवशाली इतिहास के बारे में पढ़ने का जो है प्रयास कर रहे हैं कि कहां कहां से bihar के बारे में जानकारी मिलती है, bihar के जानकारी के स्रोत क्या हैं। हमने अभिलेखों की बात की जिसको हम आगे देखेंगे, हमने कुछ वेदों की बात की, कुछ साहित्य की बात की जिसमें बौद्ध जैन साहित्य को हमने देखा, हमने यात्रियों के विवरण को पढ़ा है वर्तमान में। तो इस तरीके से हम पढ़ते हुए चल रहे हैं कि कहां कहां से जानकारी bihar के बारे में मिलती है। इजी है। चलिए, एक चीज महत्वपूर्ण है, bihar में आर्यों का आगमन। यहां से क्वेश्चन बन जाता है तो मुझे लगा कि ये भी आपको बता ही देना चाहिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के तौर पे। चलिए पहले इसको देख लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। bihar में आर्यों का आगमन। प्यारे बच्चे, bihar में आर्यों का जो आगमन है वो माना जाता है 1000 ईसा पूर्व से 6000 ईसा पूर्व के मध्य। और ये संभावना व्यक्त की जाती है कि अथर्ववेद की रचना के समय आर्यों ने bihar के क्षेत्रों में प्रवेश शुरू किया था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। किस समय? जब अथर्ववेद की रचना हो रही है उसी समय आर्यों ने bihar के क्षेत्रों में भी प्रवेश किया। परंतु आर्यों के सांस्कृतिक वर्चस्व की शुरुआत ब्राह्मण ग्रंथों की रचना के समय हुई है। सीधा क्वेश्चन पूछता है यहां से, और मैंने ज्यों के त्यों क्वेश्चन को उठा लिया है। आपसे पूछेगा कि अथर्ववेद की रचना के समय आर्यों ने bihar के क्षेत्र में प्रवेश किया, तो बिल्कुल सही बात है, लेकिन इनका जो वर्चस्व देखने मिलेगा वो मिलेगा जब बौद्ध जो है ब्राह्मण ग्रंथों की रचना हो रही है। ठीक है। वैदिक कालीन महत्वपूर्ण ग्रंथ है शतपथ ब्राह्मण। मैंने अभी आपको पीछे बताया था कि कुछ ब्राह्मण ग्रंथों में भी bihar के बारे में जानकारी मिलती है, उसमें से एक है शतपथ ब्राह्मण। ये महत्वपूर्ण है bihar के संदर्भ में। शतपथ ब्राह्मण में गंगा घाटी के क्षेत्रों में आर्यों के द्वारा जंगलों को जलाकर काटकर साफ करने की चर्चा मिलती है। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। आपसे पूछेगा कि bihar में गंगा घाटी के क्षेत्रों में आर्यों ने जलाकर काटकर उस क्षेत्र को जो साफ किया है गंगा घाटी को, उसकी जानकारी कहां से मिलती है? तो आप बताएंगे शतपथ ब्राह्मण से यह जानकारी मिलती है प्यारे बच्चे। ठीक है। अब शतपथ ब्राह्मण में क्या लिखा हुआ है जैसे हम मान लें कि जानकारी मिलती है, तो शतपथ ब्राह्मण में विदेह माधव की कथा है। किसकी कथा? विदेह माधव की कथा। उस कथा का वर्णन करते हुए इसमें दिखाया गया है कि जो माधव थे वो अपने पुत्र जिसका नाम था गौतम राहुगण, क्या नाम था? गौतम राहुगण, उसके साथ अग्नि का पीछा करते हुए सदानीरा नदी तक पहुंचे। सदानीरा को वर्तमान में आप किसके नाम से जानते हो? गंडक के नाम से। और ये क्वेश्चन बनता भी है, गंडक नदी के बारे में पूछ लेगा कौन सी नदी bihar में सदानीरा के नाम से जानी जाती है, तो गंडक नदी है ना। तो माधव अपने पुत्र गौतम राहुगण के साथ अग्नि का पीछा करते करते सदानीरा नदी तक पहुंचे और इस प्रक्रिया में उन्होंने जंगलों को नष्ट कर दिया जलाकर। और जब जला के जंगल नष्ट हो गए, क्षेत्र थोड़ा खुला खुला दिखने लगे, तो फिर यहां पर आर्यों ने बसना शुरू कर दिया, क्योंकि अब यहां ज्यादा जंगल बचा नहीं था, खुला क्षेत्र, मैदान दूर दूर तक, पानी की समुचित व्यवस्था। और जब भी कोई सभ्यता विकसित होती है तो नदियों के किनारे ही आपको देखने मिलेगी, क्योंकि जल अपने आप में एक अद्भुत चीज है, आवश्यकता है किसी भी सभ्यता के विकास के लिए, आर्थिक विकास के लिए, नौ गमन की शक्ति के लिए। क्योंकि पहले तो जो है ये रेलवे होता नहीं था, तो वो आवागमन के लिए भी प्रयोग किया जाता था। नौगम्य रही हैं bihar की नदियां। जैसे अगर आप bihar में देखो तो गंगा नदी 12 के 12 जिलों में नौगम्य है, उससे ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो ठीक उसी प्रकार पहले की सभ्यताएं भी ये करती थी। तो ये ध्यान रखिएगा, शतपथ ब्राह्मण में ये उल्लेख मिलता है कि गंगा घाटी के क्षेत्र में आर्यों ने जंगलों को जलाकर काटकर साफ करने का जो है काम किया है। कहां मिलेगा? शतपथ ब्राह्मण में। याद रहेगी इतनी बात, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनता है, तो मुझे उम्मीद है कि आप इसको याद रखेंगे। चलिए प्यारे बच्चे, अब जीवन आसान करने वाली क्लास शुरू हो रही है और अब हम पढ़ना शुरू करते हैं कि क्या क्या महत्वपूर्ण और जानकारी है और कौन कौन से वो महाजनपदास हैं जिसके बारे में हमको पता होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं विदेह से। विदेह है ना, वैदेही आपने पढ़ा होगा, माता जानकी को कहा जाता है, तो आप समझ भी गए होंगे कि किस क्षेत्र की चर्चा मैं करने वाला हूं। विदेह की इतिहास की चर्चा अगर आप देखो तो सर्वप्रथम यजुर्वेद में की गई है। अब आप देख रहे हो चार वेद हैं, ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद और यजुर्वेद। और तीन वेद हम देख चुके हैं। सामवेद में तो जो है यज्ञों के मंत्रास दिए हुए हैं, किस तरीके से मंत्र करके जो है आप भगवान को प्रसन्न कर सकते हो। लेकिन यहां पर यजुर्वेद का नाम भी आ गया है। ये नोटिस करने वाली बात है कि इतिहास की चर्चा की अगर आप बात करो इस क्षेत्र की जिसका नाम है विदेह, तो इसकी चर्चा सर्वप्रथम यजुर्वेद में मिलती है। ऋग्वेद और अथर्ववेद को हम पहले देख चुके हैं, ठीक है, तीसरा वेद आ चुका है। और यजुर्वेद के अनुसार अगर आप मानो तो ऐसा माना जाता है कि जो विदेह राजवंश है, इस राजवंश की स्थापना मेरे प्यारे बच्चे सूर्यवंशी इक्ष्वाकु राजा थे निमि विदेह। इन निमि विदेह ने विदेह की स्थापना की थी। और इस वंश के अन्य राजा जो महत्वपूर्ण है, जो आपको पता होने चाहिए, मिथि जनक द्वारा मिथिला राज्य की स्थापना की गई थी। क्या नाम है? मिथि जनक के द्वारा मिथिला, वर्तमान मिथिलांचल कहते हो आप इस क्षेत्र को, उसी की बात हो रही है यहाँ पे। रामायण में वर्णित सिरध्वज जनक है ना, इस वंश के 25वें राजा थे। जनक वही जिनकी पुत्री सीता थी, और वही जनक जो भगवान राम के ससुर थे, है ना। बिहार में क्या कहते हैं ससुर को, मुझे कमेंट करके बताइएगा, है ना। तो अब हम वहीं पहुंच गए हैं बिल्कुल। तो ये वही विदेह है जिसकी स्थापना की है इक्ष्वाकु राजा निमि विदेह ने, और मिथि जनक मिथिला राज्य की स्थापना कर रहे हैं। और जब इसी वंश के 25वें राजा आएंगे जिनका नाम था सिरध्वज जनक, वो माता सीता के पिता थे। और इन्हीं माता सीता का विवाह जो उस समय कौशल के नाम से जाना जाता था, जिसको आप अयोध्या कह रहे हैं वर्तमान में, तो कौशल के राजा दशरथ के पुत्र भगवान राम से हुआ, है ना। तो ये जानकारी आपको यजुर्वेद में इस बारे में मिलती है। अब बात आती है कि विदेह की स्थापना निमि विदेह ने की, तो इसके अंतिम शासक कौन थे? तो राजा करल जनक, ये नाम ध्यान रखेंगे, जनक देखो इनके भी नाम में है ना। तो राजा करल जनक जो है इस वंश के अंतिम राजा थे। इसके बाद क्या हुआ? महापद्मनंद, ये कहाँ का था? महापद्मनंद कहाँ का? मगध का राजा। और मगध अपने आप में शक्तिशाली महाजनपद था, शक्तिशाली साम्राज्य था इसका। तो महापद्मनंद ने विदेह राज्य को अपने राज्य में मिला लिया और इसके बाद विदेह का अस्तित्व उस समय समाप्त हो गया। तो ध्यान रखेंगे किसने किया ये? महापद्मनंद ने। किसके समय? राजा करल जनक के समय, ठीक है। अब आप इस विदेह क्षेत्र को किस नाम से जानते हैं? तो मिथिलांचल के नाम से आप इस क्षेत्र को जानते हो। और बहुत ही शानदार शानदार जो है यहाँ पे गीत गाए जाते हैं। आज भी भगवान राम को यहाँ पर दामाद ही माना जाता है। आपसे मैंने क्वेश्चन पूछा है, उसका आंसर बताइएगा कि ससुर को क्या कहते हैं, है ना, बिहार में। चलिए अगला देखते हैं वैशाली। मेरे प्यारे बच्चे, वैशाली, इस क्षेत्र में वैशाल अथवा वैशालिका राजवंश द्वारा शासन करने का प्रमाण मिलता है। और वैशाली राजवंश की स्थापना मनु के पुत्र नमोदिष्ट द्वारा की गई थी। मनु है ना, मनु स्मृति, तो मनु के पुत्र थे नमोदिष्ट, उनके द्वारा वैशाली की स्थापना की गई। और इसमें कुल 33 राजा हुए वैशाली राजवंश में, जिनमें से 24वें राजा विशाल द्वारा वैशाली शहर की स्थापना की गई थी, ठीक है।
याद रहेगा, वंश का नाम क्या है? वैशाल वंश या वैशालिका राजवंश। और इस वैशालिका राजवंश में राजा हुए 33। उन 33 राजाओं में से 24वें नंबर के जो राजा थे उनका नाम था विशाल। उन्होंने ही वैशाली शहर की स्थापना की थी। और वैशाली अपने आप में महत्वपूर्ण शहर bihar के लिए है, क्योंकि यहाँ पर भगवान बुद्ध की द्वितीय संगीति का आयोजन भी है और अन्य क्षेत्रों में भी ये महत्वपूर्ण है। अब बात आती है कि वैशाली या वैशालिका राजवंश के बारे में जानकारी कहां से मिलती है, तो विष्णु पुराण, गरुड़ पुराण, वायु पुराण, भागवत पुराण आदि में इस राजवंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। हम जब जानकारी के स्रोत पढ़ रहे थे तो हमने क्या पढ़ा था? साहित्य से, वेदों से, पुराणों से, धार्मिक ग्रंथों से, यात्रा वृतांतों से, अभिलेखों से, प्राचीन वस्तुओं से जानकारी bihar के बारे में मिलती है। तो मैंने आपको ऑलमोस्ट चीजें बता दी थी अब तक। वेद बता दिए थे, धार्मिक ग्रंथ बता दिए थे, यात्रा वृतांत बता दिए थे, है ना। उसमें एक चीज अब ऐड हो गई, पुराण। और पुराण किस किस पुराण में जानकारी है? विष्णु पुराण, गरुड़ पुराण, वायु पुराण और भागवत पुराण। और ये पुराण किसके बारे में जानकारी दे रहे हैं? तो वैशालिका राजवंश के बारे में। वैशालिका राजवंश के बारे में तात्पर्य वैशाली के बारे में, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई है? नमोदिष्ट के द्वारा प्यारे बच्चे। और इसका अंतिम शासक कौन था वैशाली का? तो सुमति। इसको कहीं कहीं प्रगति को भी माना जाता है, नाम में सुमति अथवा प्रगति, कोई भी आ जाए टिक कर दीजिएगा, ओके मार दीजिएगा, ठीक है। तो सुमति अथवा प्रगति को माना जाता है इस वंश का अंतिम राजा। और लिच्छवियों ने, इनको लिच्छवी भी कहेंगे आगे, अभी मैं ये बात बताऊंगा आपको। लिच्छवियों ने बुद्ध के निवास के लिए महावन में कुटाग्रशाला का निर्माण कराया। ये सीधा क्वेश्चन बनता है कि बुद्ध के लिए महावन में कुटाग्रशाला का निर्माण किसने करवाया, तो बता दीजिएगा लिच्छवियों ने, ठीक है। लिच्छवी इजी है। और इसी कुटाग्रशाला में भगवान बुद्ध अपने उपदेश दिया करते थे, इसलिए यह महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन यहां से बनता है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व की अगर बात करें तो वैशाली सबसे बड़ा और शक्तिशाली साम्राज्य था। वर्तमान में अगर आप इस जगह की पहचान करना चाहो तो वर्तमान में जिला है मुजफ्फरपुर, और प्यारे बच्चे बसाढ़ जो है यहाँ स्थान है। क्या स्थान का नाम है? बसाढ़, यहां लिख देता हूं। अगर आप इस जगह की एग्जैक्ट जो है लोकेशन जानना चाहो तो डिस्ट्रिक्ट पड़ता है मुजफ्फरपुर, और जगह का नाम है बसाड़, है ना। तो बसाड़ से आप इस जगह की, तात्कालिक जगह की पहचान कर सकते हो। चलिए, वैशाली के बारे में और महत्वपूर्ण बातें हमें क्या पता होनी चाहिए। तो एक क्वेश्चन bihar में पूछता है कि सर्वप्रथम गणतंत्र की स्थापना विश्व में कहां पर हुई? तो सर्वप्रथम गणतंत्र की स्थापना वैशाली में ही हुई है पूरे विश्व में, है ना। तो हम दूसरे देशों को कहते हैं कि वहां गणतंत्र है, रिपब्लिक है, फ्रांस में क्रांति, रूस की क्रांति, ब्रिटेन की क्रांति, है ना, तमाम चीजें, औद्योगिक क्रांति ब्रिटेन में पढ़ रहे हैं बहुत पहले। प्यारे बच्चे, 750 ईसा पूर्व में गणतंत्र की स्थापना हो चुकी थी हमारे प्यारे भारत में, और वो जगह थी वैशाली। तो ये ध्यान रखिएगा, गर्व का विषय है। वैशाली सर्वप्रथम गणतंत्र 750 ईसा पूर्व में, है ना, आज की बात नहीं है ये, तो 1400 ईस्वी की बात करते हैं, औद्योगिक क्रांति। चलिए, महावीर ने वैशाली में चतुर्मास व्यतीत किया था। वैशाली के लिच्छवियों का उल्लेख गुप्तकालीन अभिलेखों में भी किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ जो रहते थे जगह पर, उनका नाम है लिच्छवी, ठीक है, जगह का नाम है वैशाली। तो आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछ ले कि कुटाग्रशाला का निर्माण किसने करवाया, तो लिच्छवियों ने। कंफ्यूज मत हो जाइएगा, वैशाली जगह का नाम है, है ना। वैशाली क्या था? महाजनपद था। यहाँ रहते कौन थे, निवास कौन करते थे, तो उनकी जो है उनको लिच्छवी, है ना, लिच्छवी थे। जैसे राजा जनक क्या है, जो है राजा जनक सूर्यवंशी, ऐसे ये लिच्छवी। चलिए, वैशाली गौतम बुद्ध की प्रिय नगरी भी कही जाती है, और महात्मा बुद्ध की मृत्यु के पश्चात 383 ईसा पूर्व में वैशाली में कालाशोक के शासनकाल में द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। मैंने कई बार आपको एक ट्रिक बताई है, रावे पाकू अका अक, और इससे क्या पता चलता है कि पहली बौद्ध संगीति राजगृह, दूसरी वैशाली, तीसरी पाटलिपुत्र, चौथी कुंडलवन, यानी कश्मीर में। पहली के समय कौन थे प्यारे बच्चे? अजात शत्रु, कालाशोक, अशोक और कनिष्क। ये किसके समय हुई है? तो यहां किसकी बात हो रही है? यहां बात हो रही है 383 की, यानी द्वितीय। तो द्वितीय कहां हुई? वैशाली। किसके समय? कालाशोक के समय, ठीक है। समय क्या था? 383 ईसा पूर्व में। तो द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन वैशाली में ही हुआ है। वैशाली की एक नर्तकी थी, नृत्यांगना थी, जिनका नाम था आम्रपाली। बहुत शानदार डांस करती थी, और आम्रपाली को वैशाली की नगरवधू कहा जाता था। आपने ये साहित्य अगर पढ़ा हो तो वहां वैशाली की नगरवधू नाम से एक चैप्टर अपने आप में पढ़ा होगा। बहुत शानदार कहानी, और अब तो एक छोटा सा ग्रंथ भी है अपने आप में। तो वैशाली की नगरवधू की पदवी प्रदान की गई थी आम्रपाली को, और बाद में ये आम्रपाली बुद्ध की शिष्या बनी, और इस कदर बुद्ध से प्रभावित हुई कि इन्होंने बौद्ध संघ को एक उद्यान समर्पित किया था। और यहां से क्वेश्चन बनता है कि वैशाली प्रवास के दौरान भगवान बुद्ध ने किसके घर पर भोजन किया और उससे प्रसन्न होकर किसने भगवान बुद्ध के लिए या बौद्ध धर्म के लिए एक उद्यान दान समर्पित किया? तो वो है वैशाली प्रवास के दौरान आम्रपाली। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे आम्रपाली के घर पे भगवान बुद्ध ने भोजन करा था और इससे खुश हुई जो है आम्रपाली और इन्होंने एक उद्यान दान में दे दिया। उद्यान बोले तो पार्क, है ना। चलिए अगला है वज्जी संघ। तीन संघ महत्वपूर्ण है, तीसरा देख रहे हैं वज्जी। इतिहासकार और बुद्धकालीन साहित्यों के अनुसार छठी शताब्दी ईसा पूर्व की अगर बात करें तो भारत में 10 गणराज्यों का उल्लेख है। कितने का? भारत में 10 गणराज्यों का उल्लेख। किसका रेफरेंस मान के अगर हम चलें? इतिहासकारों का और बुद्धकालीन साहित्यों का। और इन गणराज्यों में अगर आप देखो तो सबसे प्रतिष्ठित गणराज्य कोई था तो वो वज्जी संघ था मेरे प्यारे बच्चे। वज्जी संघ का उल्लेख जैन और बौद्ध दोनों ही साहित्यों में मिलता है, ये ध्यान रखना है। और अगर आप इसकी जियोग्राफिकल पोजीशन उस समय देखो, यानी भौगोलिक अवस्थिति देखो, और आप मान लो कि ये गंगा नदी है, कौन सी नदी है? गंगा नदी, जो bihar को दो भागों में बांटती है। तो वज्जी संघ गंगा के उत्तरी क्षेत्र में था, उत्तर में था, और नेपाल के तराई क्षेत्र में, है ना। तो यानी आज के उत्तरी bihar को अगर आप देखो तो गंगा के उत्तर में नेपाल की तराई तक विस्तृत ये वज्जी संघ जो उस समय का सबसे मजबूत संघ था, आज के उत्तर भारत में था, हाँ उत्तर bihar में था, है ना। वज्जी संघ में संभवतः उस समय माना जाता था कि 8 सदस्य थे जिनको अष्टकुल कहा जाता है। इनमें वज्जी, लिच्छवी, ज्ञात्रिक, विदेह, ये 4 थे जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण थे। नाम याद रखेंगे, वज्जी तो वज्जी के ही हो गए, लिच्छवी वैशाली के थे, ज्ञात्रिक, विदेह, ये 4 महत्वपूर्ण थे। विदेह आप देख चुके हो, मिथिलांचल जिसको वर्तमान में कह रहे हैं, है ना। ज्ञात्रिक के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो ये 4 थे जो बहुत महत्वपूर्ण थे। वाल्मीकि रामायण, महाभारत और अनेक पुराणों में वैशाली का उल्लेख किया गया है। अब अगर ये वैशाली जो है बार बार आपको आएगा तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, लिच्छवियों के बारे में वर्णन है, है ना, ये आप ध्यान रखेंगे। कौटिल्य ने लिच्छवी हेतु एक शब्द का प्रयोग किया था, ये क्वेश्चन यहां से बनता है, राज शब्दोपजीवी। क्या नाम है? राज शब्दोपजीवी। सीधे सीधे क्वेश्चन पूछेगा आपसे कि कौटिल्य ने राज शब्दोपजीवी संघ शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है? तो लिच्छवियों के लिए किया गया है जो वैशाली के थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है।
और मगध नरेश अजात शत्रु ने वज्जी संघ को, यानी इस पूरे के पूरे संघ को जो उस समय सबसे शक्तिशाली था, इसको पराजित कर दिया और मगध साम्राज्य में मिला लिया। ये भी आप ध्यान रखेंगे। अब बात आती है कि जो वज्जी संघ के सदस्य कुल हैं वो कौन कौन से हैं, 8, तो ये याद होने चाहिए आपको। वज्जी पहला, लिच्छवी दूसरा, ज्ञात्रिक तीसरा, विदेह चौथा, उग्र, कुरु, भोग और इक्ष्वाकु। मजे की बात है, इसमें से 4 कौन कौन से महत्वपूर्ण है, तो वज्जवी, लिच्छवी ये महत्वपूर्ण है, लिच्छवी महत्वपूर्ण है, ज्ञात्रिक महत्वपूर्ण है और विदेह महत्वपूर्ण है। ये चारों तो काफी महत्वपूर्ण है। उसके बाद उग्र है जिसको हत्तीग्राम भी कहते हैं, कुरु है जो हस्तिनापुर है, है ना, ये आप जानते हो कुरु वंश। भोग भोगनगर था और इक्ष्वाकु वंश अयोध्या से संबंधित है, ये बात भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो आज हम अपनी क्लास को यहीं रोक रहे हैं क्योंकि क्लास फिर लंबी हो जाएगी और आपके लिए भी याद करना मुश्किल रहेगा। कल हम इन्हीं आठों के बारे में अध्ययन करेंगे, क्या क्वेश्चन यहां से बनता है, और इस तरीके से हम bihar के इतिहास में विस्तृत चर्चा करते हुए आगे बढ़ जाएंगे। क्लास आपको पसंद आ रही है तो शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ, क्योंकि आप अगर शेयर करेंगे तो प्यारे बच्चे हम ग्रो करेंगे, और हमारा ग्रो करना हमें गौरवान्वित महसूस कराता है, हमें प्राउड होता है कि हम आपके लिए कुछ कर पा रहे हैं, उसका आउटकम मिलता है तो हम और ज़्यादा मेहनती होने का प्रयास करते हैं कि और ज़्यादा चीज़ें आपको डिलीवर करें, वो एंथुजियाज्म हमारे अंदर आता है। तो आप हमें सपोर्ट करिए, हम आपके लिए तत्पर हैं हमेशा, जो आपको ज़रूरत होती है वो कंटेंट लाते हैं। तो शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक रुकना नहीं चाहिए। इस वीडियो को 10,000 से लेकर 1 लाख तक पहुंचा डालो, ठीक है। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मुझे दीजिए इजाजत। Thank you so much for watching, have a great day, जय हिंद।